बहुचर्चित फरीदाबाद के सुनपेड़ अग्निकांड मामले में आज पंचकूला की विशेष सीबीआई अदालत ने सभी 11 आरोपियों को आरोप मुक्त कर दिया है, लेकिन सीबीआई आज भी असली आरोपियों तक नहीं पहुंच पाई, जो कि एक रहस्य बना हुआ है। बहुचर्चित फरीदाबाद के सुनपेड़ अग्निकांड मामले में आज पंचकूला की विशेष सीबीआई अदालत ने क्या कार्रवाई की, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने एडवोकेट अभिषेक राणा से।
सुनपेड़ मामले में आज पंचकुला की सीबीआई अदालत ने अपना फैसला सुना दिया है। आज अदालत में क्या कार्रवाई हुई, इस समय मेरे साथ हैं एडवोकेट अभिषेक राणा, इनसे जानते हैं। जी
ये केस आज ऑर्डर में रखा हुआ था। इसमें फ्राइडे को जो अठारह सत्रह तारीख को इसमें बहस हुई थी, तो उसमें आज आरोप मुक्त कर दिया है सीबीआई कोर्ट ने। और इसमें एक एफआईआर रजिस्टर हुई थी बल्लभगढ़ में, जो एफआईआर नंबर 325 अंडर सेक्शन एक सौ सैंतालीस, एक सौ one forty nine, four fifty two, four three six and three zero two and three of S C S T act ये रजिस्टर हुई थी। बाद में ये केस सीबीआई को ट्रांसफ़र कर दिया था।
राणा जी, आखिर ये पूरा मामला क्या है?
ये मामला बल्लभगढ़ के गांव सुनपेड़ का मामला है। इसमें दो बच्चों की आग लगने से मौत हो गई थी, जो कि बच्चों की उम्र दो साल और नौ महीने, लड़के की उम्र दो साल थी जिसका नाम वैभव था, और लड़की की उम्र नौ साल नौ महीने जो कि दिव्या नाम था। आग लगने से उनकी मौत हो गई थी। इसमें जितेंद्र जो इसमें कंप्लेनेंट था, जो शिकायत करता था, उसने एक कंप्लेंट दी जिसमें ग्यारह लोगों के नाम उसने बताया कि ग्यारह लोग ये उन्हीं के गांव के वहाँ पे घुसे, दीवार कूद के घुसे और उन्होंने खिड़की से तेल फेंक के और उसमें वहाँ पे आग लगाई। तो इसकी डिटेल इन्वेस्टिगेशन सीबीआई ने करी। उसके बाद सीबीआई ने इसमें डिस्चार्ज रिपोर्ट फाइल कर दी थी कि इन ग्यारह लोगों का कोई रोल नहीं है, ये लोग वहाँ पे नहीं घुसे, कहीं नहीं गए।
राणा जी, जो सीबीआई ने इन्वेस्टिगेशन की है तो इन्वेस्टिगेशन में क्या निकलकर सामने आया है और क्या असली आरोपियों तक सीबीआई पहुंच पाई है या नहीं?
देखिए, इस केस को अगर हम बात करें, ये शुरू से ही ओपन एंड शट केस था, क्योंकि ये इन लोगों को जो कंप्लेंट पार्टी थी, इन्हें ऑलरेडी हरियाणा पुलिस की सिक्योरिटी मिली हुई थी। हरियाणा पुलिस के जवान वहाँ पे बाहर मौजूद थे। तो शुरू से ये क्लियर था कि ये ग्यारह लोग वहाँ पे नहीं एंटर हुए, मगर फिर भी ये चलो केस आगे चला, इन्वेस्टिगेशन हुई, मगर आज तक भी असली आरोपी इस केस में नहीं पकड़े गए। जो मेरे मुताबिक है वो नहीं पकड़े गए, क्योंकि अगर ग्यारह ये नहीं तो फिर वो किस कौन लोग थे जो घर में आग लगाई। घर में या तो आग अंदर अंदर से लगी है, यही फोरेंसिक है कि आग अंदर से लगी है, और अंदर कौन कौन मौजूद था, तो वो ये देखने वाली बात है कि कैसे हुआ ये सारा मामला।
ये थे मेरे साथ एडवोकेट अभिषेक राणा। इन्होंने बताया कि सुनपेड़ मामले में पंचकुला की सीबीआई अदालत ने सभी आरोपियों को आरोप मुक्त कर दिया है। Anil Kumar, total news, Chandigarh.